बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? मैं वकार अरशद, आपका बायोलॉजी टीचर। चलते हैं आज के Lecture को डिस्कस करने के लिए व्हाइट बोर्ड की तरफ। Dear students, recall your memory. Previous lecture में हम डिस्कस कर चुके हैं सीड जर्मिनेशन के बारे में। सीड जर्मिनेशन किसको कहा जाता है? सीड का यानी बीज का एक पौधे में तब्दील होने का अमल सीड जर्मिनेशन कहलाता है। बीज के पौधे में तब्दील होने के लिए कुछ कंडीशंस का होना जरूरी है। वो कंडीशंस क्या हैं हमने डिस्कस किया। वो इंटरनल कंडीशंस की बात की जाए तो लाइव एम्ब्रियो है और उसकी फूड है, और अगर एक्सटर्नल कंडीशन की बात की जाए तो वो ऑक्सीजन है, टेम्परेचर है, लाइट है। डियर स्टूडेंट्स, हमने डिस्कस किया कि सीड जर्मिनेशन के अमल के दौरान सबसे पहले बीज पानी को जज्ब करता है। पानी को जज्ब करने के बाद बीज का छिलका उखड़ जाता है, बीज का छिलका यानी सीड कोट फट जाता है। इसके बाद अगले मरहले में बीज में जो पहली तब्दीली आती है वो रेडिकल से रूट निकलती है। बीज में एम्ब्रियो के रेडिकल से रूट का निकलना और रूट का जमीन में फैल जाना इसलिए जरूरी है कि ये जमीन में फैल करके पानी को और मादनियात को, नमकियात को जज्ब करती है। डियर स्टूडेंट्स, इसके बाद बीज में जो अगली तब्दीली आती है वो ये आती है कि प्लूम्यूल से शूट बनने का अमल शुरू हो जाता है और एक नया पौधा एम्ब्रियोनिक स्टेम वजूद में आती है, जिसका कोटिलेडन से ऊपर वाला हिस्सा एपिकोटाइल कहलाता है, नीचे वाला हिस्सा हाइपोकोटाइल कहलाता है। डियर स्टूडेंट्स, एपिकोटाइल और हाइपोकोटाइल के एलोंगेट होने की बुनियाद पर, बाहर निकलने की बुनियाद पर, साइज के बढ़ने की बुनियाद पर सीड जर्मिनेशन की दो टाइप्स हैं। वो दो टाइप्स कौन सी हैं? एपीजियल और हाइपोजियल जर्मिनेशन है। एपीजियल जर्मिनेशन में हाइपोकोटाइल बाहर आता है और हुक बनाता है, जबकि हाइपोजियल जर्मिनेशन इसके बिल्कुल उलट है, जिसमें एपिकोटाइल बाहर आता है और हुक बनाता है। डियर स्टूडेंट्स, एपीजियल जर्मिनेशन में कोटिलेडन बाहर आ जाता है और हाइपोजियल जर्मिनेशन में कोटिलेडन जेरे जमीन रहता है। बीज के तीन अहम हिस्से हैं जो हमने डिस्कस किए, एक एम्ब्रियो है, एक उसकी एंडोस्पर्म फूड है और एक उसका हिफाजती गुलाफ यानी सीड कोट है। अगला टॉपिक Sexual Reproduction का है। आइए देखते हैं Sexual Reproduction किसको कहा जाता है।
Sexual Reproduction की डेफिनेशन आप यूं लिख सकते हैं, it involves fusion of male and female gametes. यहां पर दो वर्ड्स हैं, एक मेल गैमीट जबकि दूसरा female gamete. Dear students, male और फीमेल गैमीट्स का आपस में मिलना जिस रिप्रोडक्शन में होता है उसको Sexual Reproduction का नाम दिया जाता है। Sexual Reproduction में मेल और फीमेल पेरेंट्स दोनों हिस्सा लेते हैं। नतीजे के तौर पे जो नया जानदार वजूद में आता है उसमें वेरिएशंस होती हैं, उसमें वालिदैन की खसूसियात भी मुंतकिल होती हैं। नर और मादा, मेल और फीमेल, बाप और माँ, दोनों की खसूसियात का एक नया इम्तिजाज पैदा होता है। डियर स्टूडेंट्स, animals में Sexual Reproduction की बात की जाए तो उसको समझने के लिए ज़रूरी है हमें गैमीट्स के बारे में इल्म होना चाहिए, गैमीट्स के बनने के बारे में इल्म होना चाहिए, जिन ऑर्गन्स में गैमीट्स बनते हैं उनका इल्म होना चाहिए और गैमीट्स की टाइप्स के बारे में भी इल्म होना चाहिए। आइए देखते हैं गैमीट्स क्या हैं, गैमीट्स कैसे बनते हैं। गैमीटोजेनेसिस, डियर स्टूडेंट्स, ये डेफिनेशन है, ये एक टर्मिनोलॉजी है, ये एक इस्तलाह है जो पूछी जा सकती है, व्हाट इज गैमीटोजेनेसिस? तो इसका जवाब ये है, गैमीट्स के बनने का अमल जो खास ऑर्गन्स यानी गोनेड्स में होता है इसको गैमीटोजेनेसिस का नाम दिया जाता है। डियर स्टूडेंट्स, गैमीटोजेनेसिस में कौन से स्टेप्स हैं, कौन सी चीजें हैं जो जहन नशी होनी चाहिए? Number 1, diploid gamete mother cell undergo meiosis to form gametes. Gametogenesis के दौरान खास किस्म के सेल्स जिन्हें डिप्लॉइड गैमीट मदर सेल्स कहते हैं वो मियोसिस से गुजरते हैं और गैमीट्स बनाते हैं। ख्वाह वो मेल गैमीट्स हों या फीमेल गैमीट्स हों, सेम प्रोसीजर फॉलो होता है, मियोसिस का अमल होता है। मियोसिस वो सेल डिवीजन है कि जिसमें गैमीट्स बनते हैं। मियोसिस के जरिए से नए बनने वाले गैमीट सेल्स में क्रोमोसोम हाफ हो जाते हैं, रिड्यूस हो जाते हैं, इसलिए मियोसिस को रिडक्शन डिवीजन भी कहा जाता है। Gametes formation occur in specialized organs called gonads. Dear students, question पूछा जा सकता है गोनेड्स से क्या मुराद है, गोनेड्स किसको कहा जाता है, what do you know about gonads या how can you define gonads. आप इसका जवाब लिख सकते हैं, formation of gametes occur in specialized organs that are called gonads. Further details क्या हैं, आइए देखते हैं। Dear students, Male gonads, male gonads are testes where sperm produce. जो मेल गोनेड्स हैं उनको टेस्टीज कहा जाता है। इंसानों की बात की जाए, हम एनिमल्स का हिस्सा हैं, एनिमल किंगडम में शामिल हैं। हमारे गोनेड्स यानी टेस्टीज मेल की बॉडी में आउटसाइड द बॉडी हैंग होते हैं, जिस्म से बाहर लटके होते हैं एक थैली के अंदर, जिसको स्क्रूटम कहा जाता है। Female gonads are ovaries where eggs produce. Dear students, female gonads को ओवरीज कहा जाता है। ये फीमेल बॉडी में इंसानों में चेस्ट में मौजूद होती हैं। ओवरीज के अंदर ये वो जगह है जहां सेल्स बनते हैं जिनका नाम एग सेल्स है और ये फीमेल गैमीट्स हैं। Spermatogenesis is production of sperms in testes. Question पूछा जा सकता है डिफाइन स्पर्मेटोजेनेसिस, इसका जवाब आप लिख सकते हैं it is the process of formation या production of sperms in gonads. Oogenesis is production of eggs in ovaries. सवाल पूछा जा सकता है व्हाट इज ओजेनेसिस, तो आप इसका जवाब लिख सकते हैं it is the process of formation या production of egg cells in gonads. यहां पर आप स्पेसिफिक कर सकते हैं डेफिनेशन में, स्पर्मेटोजेनेसिस में गोनेड्स के साथ आप टेस्टीज लिख सकते हैं और ओजेनेसिस में गोनेड्स के साथ आप ओवरीज लिख सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, इसके बाद फर्दर डिटेल स्पर्मेटोजेनेसिस की क्या है, स्पर्म बनने के दौरान क्या तब्दीलियां आती हैं, ओजेनेसिस की डिटेल क्या है और एग बनने के दौरान क्या तब्दीलियां आती हैं, इनको डायग्राम की मदद से समझ लेते हैं। आपके सामने एक डायग्राम है। स्पर्मेटोजेनेसिस में आगाज में एक खास सेल है जिसको स्पर्मेटोगोनिया कहा जाता है। Dear student, spermatogonia sperm mother cell को कहा जाता है और ये डिप्लॉयड होता है। इसमें माइटोसिस का अमल होता है और माइटोसिस के अमल से गुजरकर ये तब्दील हो जाता है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में मियोसिस वन का अमल होता है और मियोसिस वन से गुजरकर ये दो सेल्स बनाता है जो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स कहलाते हैं। डियर स्टूडेंट्स, यहां पर यह बात नोट कर लीजिए कि मियोसिस की दो फर्दर फेजेस हैं, एक को मियोसिस वन कहा जाता है, एक को मियोसिस टू कहा जाता है। मियोसिस वन से गुजरकर एक सेल दो सेल बनाता है और मियोसिस टू में एंटर होने के बाद ये दो सेल चार सेल्स में तब्दील हो जाते हैं। आइए देखते हैं यहां भी ये चेंज कैसे आ रहा है।
सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स मियोसिस टू से गुजरते हैं और मियोसिस टू से गुजरकर चार नए सेल्स बन जाते हैं जिन्हें स्पर्मेटिड्स कहा जाता है। आपसे सवाल पूछा जा सकता है स्पर्मेटिड्स से क्या मुराद है, स्पर्मेटिड्स किसको कहा जाता है? Dear students, spermatid immature sperm cells हैं। ये मैच्योर ना होने वाले अभी इमेच्योर फॉर्म में मौजूद स्पर्म सेल्स हैं कि जिन्होंने मुख्तलिफ तब्दीलियों से गुजरना है, इनके अंदर फर्दर चेंजेस आनी है और मैच्योरेशन के बाद इन्होंने मैच्योर स्पर्म में तब्दील होना है। आइए देखते हैं, ये इमेच्योर स्पर्मेटिड्स हैं जिनको हम इमेच्योर स्पर्म का नाम दे रहे हैं। इनके अंदर तब्दीली आती है, इनके अंदर एक हेड रीजन बन जाता है, उसके बाद यहां पर ये माइटोकॉन्ड्रिया का रिंग है और उसके साथ यहां पर एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है, डेवलप हो जाता है, जो स्पर्म को स्विम करने में, मूव करने में मदद देता है। ये दरअसल फ्लैजेला है। इस पिक्चर को, इस डायग्राम को देख लीजिए। यहां पर सबसे ऊपर ये हेड है, ये माइटोकॉन्ड्रिया का रिंग है और ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, धागा नुमा स्ट्रक्चर है जो कि फ्लैजेला है। डियर स्टूडेंट, ये एक स्पर्म की डेफिनेशन है, ये एक स्पर्म की प्रॉपर डिटेल है, ये एक स्पर्म का कंप्लीट स्ट्रक्चर है जिसमें उसका एक हेड होता है, उसके नीचे एक माइटोकॉन्ड्रिया का रिंग होता है और उसके साथ एक फ्लैजेला अटैच होता है। और ये मैच्योर स्पर्म है। इसके साथ फ्लैजेला के होने का मकसद ये है कि ये स्विम कर सके, ये फ्लोट कर सके, फीमेल बॉडी में मूव कर सके और एग तक जा सके। इसके बाद ओजेनेसिस क्या है, आइए देखते हैं। ओजेनेसिस को देखिए, सबसे पहले एग मदर सेल है जिसको ओगोनिया कहा जाता है। डियर स्टूडेंट्स, ओगोनिया भी डिप्लॉयड है, इसको हम टू एन लिख सकते हैं। डिप्लॉयड ऐसा सेल होता है जिसमें क्रोमोसोम पेयर की फॉर्म में होते हैं, डबल होते हैं। यहां पर ओगोनिया माइटोसिस के अमल से गुजरता है और माइटोसिस के अमल से गुजरकर प्राइमरी ओसाइट बनाता है। प्राइमरी ओसाइट में फर्दर चेंजेस आती हैं और यहां से मियोसिस का अमल स्टार्ट हो जाता है। ये प्राइमरी ओसाइट मियोसिस वन से गुजरते हैं और मियोसिस वन से गुजरने के बाद दो नए सेल बनते हैं जिसमें से एक को फर्स्ट पोलर बॉडी कहा जाता है और एक को सेकेंडरी ओसाइट का नाम दिया जाता है। डियर स्टूडेंट्स, ये बात यहां पे नोट कर लीजिए कि ये सेकेंडरी ओसाइट ने फर्दर चेंजेस से गुजरना है और एग सेल बनाना है, जबकि फर्स्ट पोलर बॉडी की फर्दर डिवीजन होगी, वो मियोसिस टू से गुजरेगी और दो छोटे-छोटे सेल्स बन जाएंगे। इसी तरह से सेकेंडरी ओसाइट में भी फर्दर मियोसिस टू होगी और उससे भी दो सेल बनेंगे, जिसमें से एक सेल मैच्योर होने के बाद एग में तब्दील हो जाएगा।
डियर स्टूडेंट्स, स्पर्म के बनने का अमल स्पर्मेटोजेनेसिस कहलाता है। इस दौरान में क्या तब्दीलियां आती हैं हम डायग्राम की मदद से डिस्कस कर चुके और समझ चुके हैं। इसी तरह एग के बनने का अमल ओजेनेसिस कहलाता है। इस दौरान में क्या तब्दीलियां आती हैं ये भी हम डिस्कस कर चुके और समझ चुके हैं। अब मूव करते हैं फर्दर डिटेल की तरफ। डियर स्टूडेंट्स, स्पर्म के बनने का अमल गैमेटोजेनेसिस में स्पर्मेटोजेनेसिस कहलाता है। एग के बनने का अमल गैमेटोजेनेसिस में ओजेनेसिस कहलाता है। मुख्तलिफ तब्दीलियां जिनका हमने जिक्र किया, इनसे गुजर कर स्पर्म भी बनता है, इनसे गुजर कर एग भी बनता है। स्पर्म को मेल गैमीट कहा जाता है और एग को फीमेल गैमीट कहा जाता है। Dear students, recall your memory, ninth class में चैप्टर नंबर फाइव में हमने डिस्कस किया था दो तरह के सेल्स होते हैं, एक को सोमेटिक सेल कहा जाता है और एक को जर्म लाइन या रिप्रोडक्टिव सेल कहा जाता है। सोमेटिक सेल वो होते हैं जो बॉडी पार्ट बनाते हैं और उनमें जो सेल डिवीजन होती है वो माइटोसिस होती है। इसी तरह से जो जर्म लाइन सेल्स हैं, रिप्रोडक्टिव सेल हैं, वो नई नस्ल बनाते हैं, वो गैमीट सेल कहलाते हैं। डियर स्टूडेंट्स, यहां पर यह बात जहन में रहे कि गैमीट के बनने का अमल माइटोसिस की बजाय मियोसिस के जरिए होता है। माइटोसिस में एक पेरेंट से दो नए सेल तो बनते हैं लेकिन उनमें क्रोमोसोम पेरेंट्स जितने होते हैं, और मियोसिस में इससे मुख्तलिफ तरीके से एक पेरेंट सेल दो दफा डिवीजन से गुजरता है, मियोसिस वन और टू से गुजरता है और उसमें मौजूद क्रोमोसोम पेरेंट्स के मुकाबले में हाफ रह जाते हैं। चार नए बनने वाले सेल्स क्रोमोसोम हैप्लॉइड फॉर्म में रखते हैं, अनपेयर फॉर्म में रखते हैं। डियर स्टूडेंट्स, मियोसिस के नतीजे में जब ये तब्दीलियां मुकम्मल हो जाती हैं, स्पर्म एक मैच्योर स्पर्म बन जाता है, एग एक मैच्योर एग बन जाता है, ये मेल और फीमेल गैमीट कहलाते हैं। उसके बाद ये आपस में मिल जाते हैं। इनके मिलने के मुख्तलिफ तरीका हायकार हैं जिसको हम इंटरनल या एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। डियर स्टूडेंट्स, फर्टिलाइजेशन के अमल की डेफिनेशन अगर की जाए तो यूं की जा सकती है। It is the process of fusion of sperms and egg cells. ये वो अमल है कि जिसके दौरान स्पर्म और एग सेल्स का मिलाप होता है, नर और मादा का मिलाप होता है, मेल और फीमेल की क्रॉसिंग होती है, नतीजे के तौर पे दोनों के गैमीट सेल्स आपस में मिल जाते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये आज का हमारा टॉपिक था जिसमें हमने डिस्कस किया Sexual Reproduction किसको कहा जाता है, गैमेटोजेनेसिस से क्या मुराद है, गैमेटोजेनेसिस की दो टाइप्स, स्पर्मेटोजेनेसिस क्या है और ओजेनेसिस क्या है।
हमने डिस्कस किया स्पर्मेटोजेनेसिस में क्या तब्दीलियां आती हैं, ओजेनेसिस में किन तब्दीलियों से गुजर के एग सेल बनता है, और हमने लास्ट पर डिस्कस किया कि जब स्पर्म और एग बन जाते हैं उनके मिलने का अमल फर्टिलाइजेशन कहलाता है। ये टॉपिक लॉन्ग के लिए भी इंपॉर्टेंट है, इसमें मुख्तलिफ शॉर्ट क्वेश्चंस भी बन सकते हैं और एमसीक्यू भी तैयार किए जा सकते हैं। आपने इसको लॉन्ग के लिए भी तैयार करना है। इस स्टेटमेंट के साथ सवाल आ सकता है, write a detailed note on gametogenesis. सवाल पूछा जा सकता है what do you know about changes occur during gametogenesis. आपसे सवाल पूछा जा सकता है स्पर्मेटोजेनेसिस और गैमेटोजेनेसिस की दूसरी किस्म यानी ओजेनेसिस में फर्क बताइए। इसी तरह से मुख्तलिफ शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, Sexual Reproduction है, गैमेटोजेनेसिस है, स्पर्मेटोजेनेसिस है, ओजेनेसिस है, स्पर्मेटिड है, फर्स्ट और सेकंड पोलर बॉडी है और फर्टिलाइजेशन है। ये डेफिनेशंस हैं जो कि आपसे पूछी जा सकती हैं। आपने डायग्राम को भी अच्छी तरह से तैयार कर लेना है। अगर लॉन्ग क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो डायग्राम बनाना लाजिम है। डियर स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है Lecture आप लोगों को समझ आ गया है। आप टीचर की इंस्ट्रक्शन को यकीनन फॉलो करेंगे और इंशाल्लाह अच्छे नंबर हासिल करने में कामयाब होंगे। अगले Lecture तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।